Vocab season one root word का तांडव एपिसोड 58 डियर स्टूडेंट्स आज का रूट वर्ड है Ambi ambi means both दोनों। तो याद रखेंगे रूट वर्ड है एम बी एम बी का मतलब होता है दोनों या बोथ मतलब किसी भी इंग्लिश वर्ड में अगर एम बी दिख जाए, वह वर्ड दोनों से संबंधित होगा बोथ से संबंधित होगा। आइए हमारा पहला वर्ड है एम्बीडेक्स्ट्रस एम्बीडेक्स्ट्रस में देखिए दो टर्म है Ambi plus dexterous Ambi मतलब बोथ दोनों। डेक्स्ट्रस क्या है? तो याद रहे डेक्स्ट्रस जो टर्म है, ये हैंड के लिए यूज़ होता है। स्पेशली राइट हैंड के लिए यूज़ होता है। लेकिन यहाँ पर डेक्स्ट्रस जो है, वो हैंड के लिए यूज़ होता है, हाथ के लिए। तो एम्बीडेक्स्ट्रस मतलब होता है दोनों हाथ मतलब Ambi मतलब दोनों डेक्स्ट्रस मतलब हाथ। तो एम्बीडेक्स्ट्रस का मतलब होता है ability to use both the hands दोनों हाथों को यूज़ करने की जो योग्यता है उसको एम्बीडेक्स्ट्रस बोलते हैं। नहीं, जैसे कुछ लोग हैं दोनों हाथ को बराबर तरीके से यूज़ कर लेता है, वो एम्बीडेक्स्ट्रस हो गया। चलिए हमारा अगला वर्ड है Ambi सिनिस्टर Ambi सिनिस्टर में भी देखिए दो टर्म है Ambi plus sinister Ambi मतलब दोनों बोथ सिनिस्टर का मतलब भी होता है हैंड हालाँकि सिनिस्टर जो है लेफ़्ट हैंड के लिए यूज़ होता है, लेकिन है हैंड के लिए यहाँ पर। तो Ambi मतलब दोनों सिनिस्टर मतलब हैंड तो याद रहे बोथ the hand यहाँ भी आप बोल सकते हैं ability to use both the hands दोनों हाथों को यूज़ करने की एबिलिटी है ना Ambi सिनिस्टर कहा जाता है। नहीं, लेकिन दोनों में जो पॉजिटिव वर्ड है वो एम्बी डेक्स्ट्रस है और Ambi सिनिस्टर जो है, क्योंकि ये लेफ़्ट हैंड है तो ये निगेटिव वर्ड हो जाता है। सिंपली आपको समझना है कि दोनों हाथों को यूज़ करने की योग्यता, ऐसा व्यक्ति जो दोनों हाथों को बराबर तरीके से यूज़ कर लेता है, उसको हम लोग एम्बीडेक्स्ट्रस या Ambi सिनिस्टर बोलेंगे। आइए अगला वर्ड है Ambi पेरस Ambi पेरस में देखिए दो टर्म है Ambi प्लस पेरस है ना? Ambi मतलब बोथ दोनों पेरस पेरस का मतलब होता है बियरिंग या टू बियर जन्म देना। तो दोनों जन्म जन्म देना Ambi मतलब बोथ पेरस मतलब जन्म देना, दोनों जन्म जन्म देना तो क्या जन्म देना? तो ऐसा पौधा जो एक साथ फल और फूल दोनों जन्म देता है ना? A plant that bears fruit and flower at the same time ऐसा पौधा जो एक ही समय में, ऐसा पौधा जिसमें एक ही समय में आपको फल और फूल दोनों दिखेगा, वो Ambi पेरस कहलाएगा। याद रखेंगे। चलिए हमारा अगला टर्म है, अगला वर्ड है Ambi वर्ड पहले भी मैंने इसके बारे में बताया है।
एम्बीवर्ट जो है है क्या है? तो Ambi मतलब बोथ होता है, वर्ट मतलब होता है टू टर्न बदलना। Ambi मीन्स बोथ, दोनों, वर्ट मीन्स मीन्स हो जा, हो जाता है टू टर्न बदलना, दोनों तरफ बदलना। इसका मतलब ऐसा व्यक्ति जिसमें दोनों गुण है, मतलब जो इंट्रोवर्ट भी है एक्सट्रोवर्ट भी है, अर्थात ऐसा व्यक्ति जो अकेला रहना भी पसंद करता है, भीड़ में रहना भी पसंद करता है। नहीं तो ऐसा व्यक्ति जो अकेले रहना भी पसंद करता है और भीड़ में भी रहना पसंद करता है ना, जो व्यक्ति अकेले में रहना पसंद करता है, खुद में रहना पसंद करता है, उसको इंट्रोवर्ट बोलते हैं। और जो व्यक्ति लोगों के साथ मिलकर, मित्रों के साथ मिलकर रहना, भीड़ में रहना पसंद करता है, एक्सट्रोवर्ट बोलते हैं। तो इंट्रोवर्ट हो गया कि जो अकेले रहना पसंद करता है, एक्सट्रोवर्ट जो कि भीड़ में रहना पसंद करता है, लेकिन जो दोनों जगह रहना पसंद करता है, अकेले भी भीड़ में भी, कोई दिक्कत नहीं है, उसको एम्बीवर्ट बोलते हैं। तो a person who is introvert and extrovert both, a person who is introvert and extrovert both, तो ऐसा व्यक्ति जो इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट दोनों है, उसी को हम लोग एम्बीवर्ट बोलते हैं। तो I hope समझ में आया होगा कि जिस भी वर्ड में Ambi रहे, Ambi मतलब बोथ है ना, अर्थात दोनों, तो चाहे एम्बीडेक्स्ट्रस हो, Ambi सिनिस्टर हो, Ambi पेरस हो, Ambi हो, देखिए टोटल में टोटल वर्ड जो है दोनों का अर्थ दे रहा है। एम्बीडेक्स्ट्रस दोनों हाथ यूज करने की योग्यता, Ambi सिनिस्टर दोनों हाथ यूज करने की योग्यता, एमपी Ambi पेरस तो याद रहे एक साथ दोनों चीज को जन्म देना, मतलब ऐसा पौधा जिसमें फल फूल दोनों एक साथ आता हो। Ambi है ना, Ambi मतलब जिसमें दोनों गुण हो, अकेले रहने का भी भीड़ में भी रहने का। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में।